Suramere majjapammadutthana veramani sikkhapadam samadiyami. Suramere majjapammadutthana veramani sikkhapadam.
Doctor Bhadant ज्ञान रत्न महाथेरा जी से जो प्रवचन होते थे मैं बड़े ध्यान से सुनता था। एक बार किसी ने उनसे प्रश्न किया कि ये जो 5000 का जो हम चक्र बोलते हैं कि एक बुद्ध का जो धम्म का चक्र है वो 5000 साल का होता है, इसका क्या मतलब है, ये 5000 साल का चक्र क्या है समस्या? तो उन्होंने जो जवाब बताया वो मैं आपको बता देता हूं। उन्होंने कहा कि किसी बुद्ध में जब कोई बुद्ध आते हैं तो जब उनको bodhi प्राप्त होती है तो वहां से 500 साल तक, 500 ईयर तक अगर भिक्खु और भिक्खुणी का अगर संघ बना है, यानी कि अगर खाली भिक्खु संघ बना है तो 1000 साल तक असर रहेगा उसका, और अगर भिक्खुणी संघ भी बना है तो 500 साल तक असर रहेगा। क्या असर रहेगा? 500 साल तक बहुत सारे लोग अरहत होंगे, निब्बान प्राप्त करेंगे, अमृत पद प्राप्त करेंगे और वो बहुत ज्यादा अरहंत या अरहत हो जाएंगे। और 500 साल के बाद अगर भिक्खुणी संघ और भिक्खु संघ दोनों हैं तो अगले 500 से लेकर 1000 साल तक वो फिर अरहत कम होंगे और अनागामी ज्यादा होंगे। अनागामी स्टेज वो है जिसमें जीवन में एक बार थोड़ा और लेगा, उसके बाद वो निब्बान को प्राप्त करेगा। और उसके बाद जो 1000 से 15 साल है, यानी 5 साल और हैं, उसमें वो सकदाकामी बनेगा। सकदाकामी का मतलब है कि वो एक बार जीवन और ले सकता है, ले भी सकता है, नहीं भी ले सकता है, फिर निब्बान को प्राप्त करेगा। और जो 1500 से लेके और 2000 साल का जो गैप है उसमें वो सोतापन्न होगा, यानी कि वो धम्म को अच्छी तरह से समझ लेगा और वो निब्बान की राह पे आगे बढ़ जाएगा। और जो 2000 से लेके 2500 साल का जो समय है, यानी 500 साल का जो अगला चक्र है, उस चक्र में लोग बातें करेंगे धम्म को, ना तो कोई सोतापन्न होगा ना सकदागामी, कोई कोई हो सकता है, मगर जनरली ये ट्रेंड नहीं रहेगा। और उस समय बस धर्म की बात रहेंगी और धर्म पूरी तरह से खत्म हो जाएगा और अधम्म का रिजल्ट आ जाएगा, यानी अधम्म हावी हो जाएगा। और फिर अगला साइकिल स्टार्ट होगा जो इसको उठाएगा, यानी कि 2500 साल से लेके 3000 साल तक उसमें धम्म की बहुत बातें होंगी, धम्म आगे बढ़ेगा, सारे लोग धम्म को जानेंगे, सीखेंगे। और उसके बाद फिर 3000 साल से लेके और 3500 साल तक फिर लोग सोतापन्न होंगे, यानी उल्टा चलेगा। और 3500 साल से लेके 4000 साल तक फिर उसमें सकदाकामी होंगे। और फिर 4000 से लेके 4500 साल तक, यानी अगले 500 साल तक फिर उसमें अनागामी होंगे। और फिर ऐसे ही अगले 4500 साल से लेके 5000 साल तक उसमें निब्बान को प्राप्त करेंगे। और फिर एक नया बुद्ध आएगा जिसको मैत्री बुद्ध करके बोलते हैं कुछ लोग कि मैत्री बुद्ध आएंगे। ये चक्र उन्होंने बताया, यानी कि जैसे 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 धम्म का पतन होता है, यानी मनुष्य धर्म को मानना बंद कर देता है। धर्म का पतन तो कभी नहीं होता, यानी कि लोगों का जैसे जैसे पतन होना शुरू होगा, लोगों का पाप कर्म बढ़ना शुरू होगा और पुण्य कर्म कम होना शुरू होगा। ये 2500 साल तक चलेगा और फिर 2500 साल के बाद में पुण्य कर्म बढ़ना शुरू होगा और पाप कर्म धीरे धीरे कम होना शुरू होगा। इसको चक्र बोलते हैं। तो 1956 में यानी कि 1956 में इसको 2500 साल हो गए, यानी कि जो पहला चक्र था वो पूरा खत्म हो गया। अब पाप कर्म जो है वो अपने पीक पर है। तो फिर इसको ऊपर चढ़ाने के लिए, यानी पाप को कम करने के लिए और पुण्य कर्म आने के लिए धम्म को दोबारा से भारत में आ गया। तो भगवान बुद्ध का जो धम्म था उसको बाबा साहब डॉक्टर Ambedkar लेके आए और 1956 वही साल है जब 2500 साल से अगला चक्र, आधा चक्र जो वो स्टार्ट हुआ। अब ये धम्म की गति चक्र चल चुका है, अब ये लगातार चलता रहेगा और अगले 500 साल में ये पूरी दुनिया में एस्टैब्लिश हो जाएगा बहुत तेजी से। और फिर लोग सोतापन्न भी होंगे, अनागामी भी होंगे, सकदागामी भी होंगे और वो अरहत भी होंगे। और फिर पाप जो कर्म है वो कम होता चला जाएगा और दुनिया में पुण्य कर्म स्थापित होगा। फिर नए बुद्ध आएंगे, आए ना आए मैं नहीं कह सकता, मगर जैसा उन्होंने बताया। धन्यवाद। TEAM22 पर सभी वीडियो बुक कॉपीराइट फ्री है। आप अपने पोर्टल पर, अपने यूट्यूब पर, अपने फेसबुक पर या किसी भी जो भी ऐप है उस पर आप यहां से डाउनलोड कर कर TEAM22 से या फेसबुक से या मेरे पेज से कहीं से भी कोई भी वीडियो ले सकते हैं, उसको डाउनलोड कर सकते हैं, उसमें अपने नाम का कुछ भी ऐड कर सकते हैं या अपनी कमेंट्री कर सकते हैं। उस वीडियो का कोई भी पार्ट आप ले सकते हैं, उसका प्रिंट मटेरियल भी बना सकते हैं, उसको किसी भी भाषा में आप बदल सकते हैं, उसका ऑडियो चेंज कर सकते हैं, उसका वीडियो ले सकते हैं। आप जैसे भी चाहें TEAM22 की किसी भी वीडियो का या सारी वीडियो का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये हमेशा कॉपीराइट फ्री थी और हमेशा कॉपीराइट फ्री रहेंगी। हमारा सिर्फ इतना काम होता है कि महापुरुषों की जो बातें हैं उन बातों को हम सरल भाषा में, आम भाषा में आप तक पहुंचा देते हैं। अब आगे आपका काम है कि आप अपनी भाषा में बदल के या ऐसा का ऐसा शेयर करके या इसको आगे भेजकर या इसका लिंक भेजकर या इसमें से कोई भाषा बदलकर या इसको प्रिंट कर कर या इसको लोड कर कर या डाउनलोड कर कर या इसको टीवी में बच्चों को दिखाकर या किसी को गिफ्ट कर कर, जैसे भी चाहें वैसे इसको आगे पहुंचाएं। धम्म की सेवा सबसे बड़ी सेवा है, क्योंकि धम्म दान, धम्म को देना सभी देने में, यानी जितना भी हम किसी को देते हैं, दान देते हैं, उनमें सबसे बड़ा माना जाता है। अगर आपको लगता है किसी वीडियो में कोई परेशानी है तो आप हमें लिख के भेज दीजिए, हम दूसरा वीडियो बनाकर आपको भेज देंगे। आप धम्म की सेवा में सहायक बने, धम्म आपको खूब लाभ देगा, धम्म आपको लाभ देगा, आप धम्म को लाभ देंगे। ये दोनों इंटरचेंज है, यही धम्म की प्राकृतिक नियम है। धन्यवाद।
Dhammam saranang gacchami.
Dhammam saranang gacchami.
Dhammam saranang gacchami.
Sangham saranang gacchami.
Sangham saranang gacchami.
Dutiyampi Buddham saranang gacchami.
Dutiyampi Buddham saranang gacchami.
Dutiyampi Dhammam saranang gacchami.
Dutiyampi Dhammam saranang gacchami.
Dutiyampi Sangham saranang gacchami.
Dutiyampi Sangham saranang gacchami.
Tatiyampi Buddham saranang gacchami.
Tatiyampi Buddham saranang gacchami.
Tatiyampi Dhammam saranang gacchami.
Tatiyampi Dhammam saranang gacchami.
Tatiyampi Sangham saranang gacchami.